भारत में आज आधी रात से लागू होंगे यात्रा के नए नियम। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के खतरे को देखते हुए भारत सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए हैं, जो कि आज मध्यरात्रि से लागू हो जाएंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने मंगलवार को संसद में इसकी जानकारी दी। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि केंद्र ने वैश्विक घटनाक्रमों को देखते हुए इस संबंध में परामर्श जारी किया है और हवाई अड्डों और बंदरगाहों पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है। उन्होंने कहा कि संदिग्ध मामलों की जीनोम सीक्वेंसिंग भी की जा रही है। मंडाविया ने कहा कि अभी तक देश में कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रोन का कोई मामला सामने नहीं आया है। सरकार ये सुनिश्चित करने के लिए सभी संभव कदम उठा रही है कि ये देश में नहीं पहुंचे। केंद्र ने कोरोना वायरस के नए स्वरूप ओमिक्रोन को लेकर पैदा चिंताओं के बीच मंगलवार को राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को किसी मामले की जल्द पहचान के लिए जांच बढ़ाने, अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों की प्रभावी निगरानी करने और हॉटस्पॉट की सख्त निगरानी करने की सलाह दी है। केंद्र सरकार की ओर से किए गए यात्रा के नियमों में बदलाव आज रात आधी रात से लागू कर दिए जाएंगे। 5 पॉइंट्स में जानते हैं क्या है नियम। पहला, जोखिम वाले देशों के अंतर्राष्ट्रीय यात्रियों को RT-PCR की जांच रिपोर्ट उपलब्ध होने तक हवाई अड्डों पर इंतजार करने के लिए तैयारी करने की सलाह दी गई है। ऐसे देशों से आने वाले लोग अगर टेस्ट में नेगेटिव पाए जाते हैं तो उन्हें 7 दिन के लिए होम क्वारंटाइन रहना होगा, जिसके बाद 8वें दिन उसके सैंपल की फिर से जांच कराई जाएगी। राज्य के अधिकारी ऐसे लोगों के घरों का दौरा करेंगे और उनके होम आइसोलेशन की दुरुस्त व्यवस्था का मुआयना करेंगे। दूसरा, संक्रमित पाए जाने पर राज्यों को सभी सैंपल को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए INSACOG प्रयोगशालाओं को तुरंत भेजने के लिए कहा गया है। साथ ही राज्यों को संक्रमित व्यक्तियों के संपर्क में आए व्यक्तियों का पता लगाने और 14 दिन बाद इसका फॉलो अप लेने के निर्देश दिए गए हैं। तीसरा, जोखिम वाले देशों के यात्रियों को टेस्ट के नतीजे आने तक हवाई अड्डों पर प्रतीक्षा करने की तैयारी करने की सलाह दी गई है। फिलहाल भारत ने जोखिम वाले देशों की सूची में यूनाइटेड किंगडम, यूरोप के सभी 44 देश, दक्षिण अफ्रीका, ब्राजील, बांग्लादेश, बोत्सवाना, चीन, Mauritius, New Zealand, Zimbabwe, Singapore, Hong Kong और इजराइल को शामिल किया गया है। चौथा, राज्यों को सलाह दी गई है कि वे अपने बचाव कार्य को कम न करें और विभिन्न हवाई अड्डों, बंदरगाहों और सीमा पर बिंदुओं से देश में आने वाले अंतर्राज्यीय यात्रियों पर कड़ी निगरानी रखें। राज्यों को टेस्टिंग में तेजी लाने की भी सलाह दी गई है, क्योंकि ओमिक्रॉन वेरिएंट RT-PCR और रैपिड एंटीजन टेस्ट से बच नहीं सकता है, जिसका इस्तेमाल अब तक कोविड का पता लगाने के लिए किया गया है।
पांचवां, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को उन क्षेत्रों की निरंतर निगरानी करने की सलाह दी गई है जहां हाल ही में संक्रमित मामले सामने आए हैं। उन्हें कहा गया है कि सभी पॉजिटिव मामलों के नमूनों को शीघ्र जीनोम अनुक्रमण के लिए निर्दिष्ट INSECOG lab में भेजें। उन्हें जोखिम वाले देशों के यात्रियों के घरों का भौतिक दौरा करने पर पृथकवास करने, मामलों की प्रभावी और नियमित निगरानी करने के लिए कहा गया है।
इस चैनल को देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।